Hello, good afternoon everyone. कैसे हैं सारे बच्चे? All good? हाँ सर एकदम बढ़िया। चलिए बेटा, आज मैं आपके साथ जो चैप्टर डिस्कस कर रहा हूँ वो चैप्टर का नाम है डिडक्शन अंडर चैप्टर 6A और ये आपका टैक्सेशन के अंदर चैप्टर है बेटा। ये ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, 2 से 3 क्लासेस लगेंगी इसमें सर। लेकिन आप ये बताओ कि इस चैप्टर में है क्या? याद करो बच्चे, याद करो, मैंने आपको इंट्रोडक्शन की क्लास में बोला था कि लाइफ में 5 हेड्स होते हैं। हाँ सर बिल्कुल याद है, salary, house property, PGBP, capital gains and other source. याद है बच्चे? हाँ सर बिल्कुल याद है। इन पांचों के टोटल को क्या बोला जाता है? ग्रॉस टोटल इनकम। बिल्कुल याद है सर। फिर आपको याद है मैंने आपको फॉर्मेट में लिखा था चैप्टर 6 ए डिडक्शन, वो माइनस हो जाती हैं और ये 80C से लेकर 80U में होती है। तो फाइनली आपका जो आंसर आता है वो क्या आता है बच्चे? Total income. तो हमने इस चैप्टर में क्या डिस्कस करना है कि सर चैप्टर 6A deduction, यानी कि ये तो बड़ी काम की चीज़ है सर, क्योंकि ये मेरी जीटीआई को कम कर देगी। तो कहाँ कहाँ इन्वेस्ट करें, कहाँ कहाँ इन्वेस्ट बोले तो निवेश करें। क्यों इन्वेस्ट करना चाहते हो सर? आपको पता है यहाँ पर 25 लाख है, तो सर अगर यहाँ पे 5 लाख हो जाए तो मज़ा ना आ जाए सर, 20 लाख हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि फिर टैक्स भी तो इसके ऊपर लगेगा ना कम। अगर हम इसमें कुछ इन्वेस्ट ही नहीं करेंगे तो ये तो 25 का 25 रहेगा और टैक्स 25 लाख पे लग जाएगा। हाँ, तो I believe आप समझ रहे हो कॉन्सेप्ट कि बेसिकली गवर्नमेंट आपको बताती है कि भैया हमारे कहने से इन्वेस्ट करो। इन्वेस्टर पूछता है या टैक्स पेयर पूछता है क्यों करे, वो कहते हैं कि हम बेनिफिट देंगे। क्या बेनिफिट देंगे? जीटीआई को कम कर देंगे, तो इसलिए आप इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। और मेरे को आपके साथ ये सारा डिस्कस करना है बच्चे। अब मेरी बात समझना बेटा, इस चैप्टर के अंदर ना डिडक्शन 2 लेवल पे चलेगी बच्चे। आपकी जो चैप्टर 6A की डिडक्शन है ना, 2 टाइप की होती है वो। मैं अभी टेक्निकल वर्डिंग्स पे नहीं जा रहा हूँ, ठीक है, मैं आपसे जनरल बात कर रहा हूँ, टेक्निकल वर्डिंग पे विद सेक्शन जाऊंगा मैं आपके साथ। 2 क्या है, देखो, एक इंसान पहले अर्न करता है, उसके बाद क्या होगा कि उसको कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करना पड़ेगा, to claim deduction. बराबर बात है ना सर? सर आपको डिडक्शन कब मिलेगी? जब भाई जेब से पैसा निकाल के सरकार की किसी ना किसी पॉलिसी, किसी ना किसी स्कीम के अंदर आप लगाओगे पैसा तो आपको डिडक्शन मिलेगी। तो बेसिकली आपको you have to invest somewhere, कहीं ना कहीं तो इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी to claim deduction under section 6A। Clear है? हाँ सर क्लियर है। ये क्या है सर? यहां पर ये है, आपने अर्न किया, क्या आपको इन्वेस्ट करना है? नहीं बेटे नहीं। दूसरी कैटेगरी क्या है? आपको इन्वेस्ट नहीं करना। अगर आपने अर्न करा कुछ specific incomes, specific nature of income, general कुछ सेक्शंस में देखेंगे कि अगर आपने वो स्पेसिफिक इनकम कमाई तो आपको deduction would be granted under chapter 6A। और बेटा इसमें एक चीज लिखी जाती है, ये सी होता है, चैप्टर पार्ट सी बोला जाता है इसको। यहां पे मैंने कुछ नहीं लिखा। यानी कि इस केस में मैं आपको क्या कह रहा हूं, जैसे सपोज करो, मैं चलो आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल ही दे देता हूं। अगर आप एफडी में इन्वेस्ट करते हो ना बैंक में और आपको इंटरेस्ट मिलता है, तो भाई साहब सीधी सीधी डिडक्शन मिल जाती है उसकी। आपने कहीं उस इंटरेस्ट, एक बात बताओ, मैंने कुछ कमाया, वो इंटरेस्ट है, अब इनकम हो गई मेरी, हाँ सर, लेकिन क्या मैंने कहीं भी इन्वेस्ट करा उस इंटरेस्ट को? नहीं सर, नहीं करा, फिर भी मेरे को उसकी डिडक्शन मिल जाएगी। यानी कि अगर आप कुछ स्पेशल नेचर ऑफ इनकम कमाते हो जो गवर्नमेंट कहती है हाँ ये स्पेशल नेचर ऑफ इनकम है, तो गवर्नमेंट ऑटोमेटिकली आपको डिडक्शन दे देगी। और यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, यहाँ पर आपको डिडक्शन क्लेम करनी है तो आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। यानी कि अगर मैं आपसे और खूबसूरती के साथ बात करूं, यहाँ पर मैं बोलूँगा to claim deduction we have to invest. Invest, submit, donate, जो मर्जी वर्ड बोल लो बेटा, मैं इतना कोई स्पेसिफिक थोड़ा ना जा रहा हूं, मैं तो ये कह रहा हूं जेब से पैसा निकालो, जमा करो तो डिडक्शन मिलेगी। और यहां पर To claim deduction we have to earn specific income. अगर आप वो स्पेसिफिक इनकम कमाते हैं तो भाई साहब आपको डिडक्शन मिलेगी। क्या सर हमें कुछ इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है? नहीं। I hope I am clear to you. तो मैं आपके साथ डेफिनेटली दोनों कैटेगरीज की बात करता रहूँगा, ठीक है। एक दो बातें और। सर क्या ऐसा हो सकता है, मैंने आपको बताया ये चीज़ें, तो सर क्या ऐसा हो सकता है कि जी टी आई आई छः लाख और हम लोगों ने इन्वेस्ट कर दिया आठ लाख, मतलब इसके समझ रहे हो ना, पांचों का टोटल आया छः लाख, किसी भी सीक्वेंस कैसे भी किसी भी हेड में मैंने आठ लाख इन्वेस्ट कर दिया और दो लाख आ गया। नहीं हो सकता sir, there can not be a loss due to deduction. अरे भाई जी टी आई से ऊपर थोड़ा ना जाएगी, यानी कि आप कह सकते हो chapter six A is less than और equal to your G T I. Oh wow, what a equation. तो इसका मतलब ये तो ना हो पाएगा, मैक्सिमम चाहे आठ लाख जमा कर भी दो तो भी छः लाख ही होगा, और टोटल इनकम क्या हो जाएगी मेरे भाई, नील। अब ठीक है sir, now it is okay. I hope I am clear to you. Yes, कहीं ना कहीं बातों ही बातों में मैं आपको प्रोविजन बताता जा रहा हूँ। चलिए अब सर हम लोगों ने बहुत सारे सेक्शन करने हैं सर, तो आइए एक बड़ा सेक्शन आपके साथ करता हूँ। सबसे पहले 80D। सर 80 की सीरीज चलेगी आपकी। 80D है आपका हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम। बेटे एक एक वर्ड मोती समान है बेटा, एक एक वर्ड मोती समान है, ठीक है। यानी कि 80D में सरकार क्या बोलती है कि भाई अपनी हेल्थ इंश्योरेंस करवाओ, तो हेल्थ इंश्योरेंस कराओगे तो प्रीमियम पे करोगे, बराबर, और जो भी प्रीमियम पे करोगे उसकी डिडक्शन ले लो, whatever you pay as premium उसकी डिडक्शन ले लो, क्या दिक्कत है भाई।
तो बड़े ही सिंपल कॉन्सेप्ट में आपके साथ एक चार्ट बनाऊंगा और बेटे बड़े एनालिसिस के बाद चार्ट बना हुआ है, तो अच्छे से इसको आपको ऐसे ही करना है। एक इंसान या तो अपने लिए हेल्थ इंश्योरेंस लेता है या तो अपनी फैमिली के लिए हेल्थ इंश्योरेंस लेता है, ठीक है। दूसरा जो इंसान है वो लेता है अपने पेरेंट्स के लिए। सर क्या बात कर रहे हो, मतलब पेरेंट्स फैमिली में नहीं आते? बेटे एज पर लॉ उन्होंने फैमिली के अंदर पेरेंट्स को नहीं डाला हुआ। सर ये तो बहुत गलत बात है। बेटे अभी बेनिफिट एक्स्ट्रा मिलेगा बल्कि, इसलिए नहीं डाला हुआ, समझ रहे हो? ठीक है सर। सर फैमिली का मतलब, बेटे फैमिली का मतलब उस पर्सन की spouse plus dependent children. Dependent children का मतलब सर 18 साल या उससे कम नहीं बेटे, नहीं। डिपेंडेंट चिल्ड्रन का मतलब होता है अगर वो आपके ऊपर डिपेंडेंट हैं, चाहे वो 22-23 साल के हैं and if they are not earning, तो वो डिपेंडेंट है। सर स्पाउस डिपेंडेंट हो इंडिपेंडेंट हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो एक एक वर्ड जैसा कि मैं कह रहा हूँ मोती के समान है। एक छोटी सी बात स्टार्टिंग में लिख देनी चाहिए थी, ये सेक्शन किसको डिडक्शन दे रहा है? Individual and HUF। मैं आपसे बेटे इंडिविजुअल के एंगल से बात कर रहा हूँ, जब ये सेक्शन इंडिविजुअल के एंगल से मैं डिस्कस कर लूंगा, अपने आप आप HUF में अपने आप बैकएंड पे आप डेवलप होते जा रहे हैं, आपको पता भी नहीं लग रहा। अब मेरी बात समझना, एक इंसान चार कैटेगरी में अपने लिए या अपनी फैमिली के लिए कुछ पे कर सकता है। यहां पर वो तीन कैटेगरी है बेटा पेरेंट्स के लिए, ठीक है जनाब? हाँ सर ठीक है। तो आइए लिखते हैं, या तो आप हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम लेते हो, हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी, समझो ना, भावनाओं का समझो ना। अगर आप हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हो, किसकी? अपनी या अपनी फैमिली की, ठीक है, देन आप CGHS की स्कीम में आते हो सर, ठीक है जनाब। और या फिर कोई और notified scheme of central government जो भी हेल्थ की हो, <clears throat> और एक और प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप। मुझे बताइए यहाँ तक कोई दिक्कत? सर ये चार वर्ड है, तो अगर आप इन चार में कहीं भी आ रहे हो, ठीक है, तो आप हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी ले सकते हैं, आप सी जी एच एस की स्कीम में अपनी हेल्थ इंश्योर करा सकते हैं, आप notified scheme of central government में जा सकते हो। बेटा पढ़ोगे ना एक स्कीम का नाम मिलेगा, वो रेलिवेंट नहीं है, नोटिफाइड कुछ एक स्कीम है, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप में जा सकते हैं। पेरेंट्स के लिए, पेरेंट्स के लिए है बेटा हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी या फिर नोटिफाइड स्कीम या फिर प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप। ठीक है जनाब, अब समझना, अब मैं पहले आपको यहाँ समझा रहा हूँ, ये अपने आप समझ आएगा। अगर एक इंसान अपने लिए ले या अपनी फैमिली के लिए हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी CGHS notified, तो भाई साहब इसकी मैक्सिमम लिमिट कितनी है जी? पच्चीस हज़ार। कुछ भी पे कर लो सर, ये पच्चीस हज़ार पर पर्सन है? नहीं बेटे, चाहे अगर मैं इंडिविजुअल हूँ, चाहे मैं अपनी इंश्योरेंस ना करा के अपनी वाइफ की कराऊँ या सिर्फ अपने बच्चे की कराऊँ, मैक्सिमम कितना मैं इधर डाल सकता हूँ? पच्चीस हज़ार। दूसरी बात समझना बेटे, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप की मैक्सिमम लिमिट इंटरनल पाँच हज़ार है, जो विद इन पच्चीस हज़ार है। मान लो मैंने प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप पंद्रह हज़ार का करवा दिया, preventive health check, sir preventive health checkup क्या होता है बेटे? टेस्ट होते हैं ना, एम आर आई, एक्सरे, आप अपने जो चेकअप के लिए ब्लड टेस्ट, ये वाले प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप। तो इसमें क्या हो सकता है बेटा, मैक्सिमम पाँच हज़ार की डिडक्शन मिल सकती है। और मैं आपको बताता हूँ, ये किसी को पता ही नहीं है, हमारे घर में हर कोई कुछ ना कुछ टेस्ट चल रहा होता है, लेकिन लोगों को पता ही नहीं है कि उनको ये पाँच हज़ार की डिडक्शन मिल सकती है। चाहे आपने इंश्योरेंस नहीं करा रखी, कोई चीज़ जैसे इसमें नहीं हो, बट भाई साहब प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप तो सोचो कितने लोग अपना चेकअप करवाते हैं। तो ये मैक्सिमम कितना जा सकता है? पाँच हज़ार। क्लियर है? अब आप ये जो पच्चीस हज़ार की पेमेंट कर रहे हो, जो लिमिट है अगर आपने ली, तो क्या चीज़ होती है बेटा, आपको नॉन कैश मोड में ही देनी है, कैश में इंश्योरेंस नहीं लेनी है आपको। सिमिलरली सीजीएचएस स्कीम भी नॉन कैश, ये वाली भी नॉन कैश। आइए बेटे आइए, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप कैश में हो सकती है। प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप किस में हो सकती है? कैश में हो सकती है। मुझे बताइए, एग्जाम्पल देता हूँ, सपोज करो मैं अपनी इंश्योरेंस लेता हूँ और मैं अपनी वाइफ की और बच्चे की इंश्योरेंस नहीं ली मैंने, मैंने अपनी इंश्योरेंस ली तीस हज़ार की, ठीक है। तो मुझे कितनी डिडक्शन मिलेगी 80D में? सर मैक्सिमम कितनी मिल सकती है? पच्चीस हज़ार की, ठीक है। अब मैं आपसे बोलता हूँ कि मैंने अपनी वाइफ की भी ले ली बीस हज़ार की, तो 80D में कितनी मिलेगी? सर पर पर्सन थोड़ा ना है सर, टोटल तो पच्चीस हज़ार ही रहेगी, आप चाहे कितनी भी इंश्योरेंस कराते रहो। <coughs> मुझे बताइए कोई दिक्कत नहीं सर, एकदम क्लियर। आइए अब यही बात मेरे को आपके साथ यहाँ डिस्कस करनी है। पेरेंट्स के लिए non cash, non cash, preventive क्या हो सकता है? कैश। प्रिवेंटिव की पेरेंट्स के लिए क्या लिमिट है बेटा? पाँच हज़ार। और इम्पोर्टेंट बात तो नहीं है इतनी, सेम बात ही है भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, पच्चीस हज़ार मैक्सिमम। ओके, तो ये फ़ायदा हुआ पेरेंट्स को फैमिली से जुदा करने का। अगर पेरेंट्स फैमिली में आ जाते तो पच्चीस हज़ार ही रहती। लेकिन अब मुझे बता दीजिए मेरे बच्चों, मैं अपनी फैमिली की इंश्योरेंस कराऊं तो मैक्सिमम डिडक्शन कितनी मिल सकती है? पच्चीस। अपने मम्मी पापा की कराऊंगा तो कितनी मिल सकती है? पच्चीस। तो टोटल कितनी हो गई? पचास हजार। आपको क्लियर है बात? एकदम मस्त क्लियर है सर, एकदम मस्त। तो आइए बेटा, आप बहुत बड़ा सेक्शन कर रहे हो, अब मेरी बात समझना। सरकार कहती है हमें दया आ गई तुम पर, सरकार कहती है हमें दया आ गई तुम पर। किस बात की दया आ गई? हम तुम्हारी डिडक्शन में पच्चीस हजार और जोड़ देंगे और तुम्हारी टोटल डिडक्शन इस कैटेगरी की कितनी हो जाएगी? पचास हजार। मैंने कहा इतनी दया आ गई तो यहाँ भी करवा दो, उसने कहा हाँ हम यहाँ भी करवा देते हैं। और इस कैटेगरी की लिमिट भी कितनी हो गई? पचास हजार। सर ये कैसे हुई वो बाद में देखते हैं, लेकिन अब आप कंक्लूड कर सकते हैं कि क्या एक इंसान को मैक्सिमम डिडक्शन कितनी मिल सकती है? कहना ऐसे पचास हजार प्लस पचास हजार वन लाख। बता दो अगर गलत बोल रहा हूं तो। नहीं सर गलत तो नहीं बोल रहे। अब इन दोनों का ये पच्चीस हजार ये क्यों हो रहा है? If the Person insured is resident, बेटे बोल रहा हूं मोती जैसे शब्द है बेटा, एंड सीनियर सिटीजन। अगर मैं जिस भी इंसान की इंश्योरेंस करवा रहा हूं, अगर वो इंडिया का रेजिडेंट है और अगर वो सीनियर सिटीजन है, सीनियर सिटीजन बोले तो इंट्रोडक्शन क्लास में सीनियर सिटीजन करा था हमने, 60 इयर्स और अबव, अगर ऐसा है तो 25,000 और जोड़ लेना। यानी कि अगर मान लो मैं 70 साल का हूं, मैं अपनी इंश्योरेंस कराता हूं, तो मेरे लिए 25,000 लिमिट है या 50,000 है? 50,000, 25 तोला, समझ रहे हो? एग्जाम्पल देता हूं सर, मैंने अपनी इंश्योरेंस कराई 20,000 की, मेरे पेरेंट्स सीनियर सिटीजन है, उनकी करवाई सर 40,000 की, तो सर 25,000 तक की लिमिट है या 50 तक है? 50 तक है, तो भाई पूरी की पूरी मिलेगी, ये भी मिलेगी और ये भी मिलेगी। ओके कूल, समझ आ गया भाई, एकदम मस्त समझ आ रहा है सर। आइए आगे बता रहा हूं आपको, छोटी छोटी बातें हैं बेटा, आगे जो क्वेश्चन आएगा उसमें होगा। सर क्या 80D इसलिए मिल रही है क्योंकि मैं लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर रहा हूं? क्या लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करूंगा तो 80D मिलेगी? नहीं बेटे नहीं, लाइफ इंश्योरेंस पे करोगे तो एक सेक्शन कराऊंगा 80C, उसमें मिलेगी, 80D में नहीं मिलती। तो बस ये बात बतानी थी, नोट करने की भी जरूरत नहीं है। मैं हेल्थ इंश्योरेंस की बात कर रहा हूँ, मेडिकल इंश्योरेंस, ठीक है। अब मैं आपसे एक बात करता हूँ सर, लास्ट बात है सर, अब आप फुल डेवलप्ड हो, फुल। सर ये एक इंसान है, ये 70 इयर्स का है और ये गया एक इंश्योरेंस कंपनी के पास और कहता है जी मेरी इंश्योरेंस करा दो, हेल्थ इंश्योरेंस, कि अगर मुझे हार्ट अटैक आए तो आप कॉम्पनसेट करना, और भी एक्स वाई जी अगर कोई भी तकलीफ़ आती है और हॉस्पिटलाइजेशन होती है तो मुझे करना। मुझे बताइए बेटे, ये जो इंश्योरेंस कंपनी है, क्या ये इसको इंश्योरेंस अपना बेचने में इंटरेस्टेड है? यानी कि जब एक इंसान सत्तर साल का हो जाता है, मैं जनरल आइडिया ले रहा हूँ, सत्तर साल अस्सी साल, या चलो ये लगा लो आपको और अच्छे से समझ आए, एक इंसान नब्बे साल का है, कहता है जी मेरे को हेल्थ इंश्योरेंस करानी है, <coughs> हेल्थ इंश्योरेंस करवानी है, तो मुझे बताइए इंश्योरेंस कंपनी क्या कहेगी, ये देगा प्रीमियम ये एक दो महीना और बिल बैठ जाना इसका हॉस्पिटल का पाँच लाख रुपए का, कोई भी प्रॉब्लम हो गई तो बेटे this is the hard reality. Insurance company कहती है, इंश्योरेंस कंपनी जब इंश्योरेंस कराते हो ना आपसे एज पूछती है, तो जब आप एज बताओगे ना सत्तर, तो वो मानेगी नहीं, वो कहेगी अभी हम बिजी हैं, अभी हम इंश्योरेंस नहीं करा रहे, हमने तो गाड़ियों का बिजनेस शुरू कर दिया, हम ऐसे हैं ऐसे हैं ऐसे हैं वैसे हैं कैसे हैं पता नहीं कैसे हैं। तो भाई साहब कुल मिला के बात ये आ गई कि अभी क्लास ले रहा हूँ, अभी करता हूँ क्लास। कुल मिलाकर बात ये आ गई कि सीनियर सिटीजन जो होता है, सीनियर सिटीजन, उसकी इंश्योरेंस करानी बड़ी मुश्किल है बेटा, बड़ी मुश्किल है, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी को फायदा नहीं दिखता। ये दरिंदी दुनिया सिर्फ अपना कमर्शियल बेनिफिट देखती है बेटे। अभी तो आप छोटे छोटे प्यारे बच्चे हो, अभी जब आप बड़े हो गए आपको पता लगेगा हर चीज पैसा पैसे से तोलती है जनाब। तो सीनियर सिटीजन जो है वो इंश्योरेंस नहीं करा पाता सर। तो सरकार ने एक मदद करी, सरकार ने कहा ए सीनियर सिटीजन टेंशन क्यों लेता है, अगर तुम्हारा कोई इंश्योरेंस नहीं कराता तो अगर तुम्हारा कोई भी अगर मेडिकल एक्सपेंडिचर होता है ना, any medical expenditure on senior citizen is allowed as deduction under section 80D, maximum amount आप बताएंगे लॉजिकली पचास हजार। गलत बोल रहा हूँ क्या? सीनियर सिटीजन है तो प्रीमियम की लिमिट कहाँ तक खींच के दी थी मैंने आपको? पचास हजार तक। तो अगर कोई भी सीनियर सिटीजन है, अगर वो अपना खर्चा करवाता है, और इसमें कंडीशन यही है इफ नो इंश्योरेंस, तो भाई साहब कोई भी मेडिकल एक्सपेंडिचर उस सीनियर सिटीजन का डिडक्शन मिल जाएगी एट्टी डी में, मैक्सिमम कितनी? पचास हजार। आपको जानकर खुशी होगी, आपके पास सारी बातें आ गई हैं सर। ये काफ़ी बड़ा सेक्शन है ये, ठीक है, इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा ना अभी, काफ़ी बड़ा सेक्शन है। मुझे बताइए यहाँ तक कोई दिक्कत?
आइए सर आपको कंटेंट देता हूँ। सर हम कहाँ से रीड करेंगे? बेटा आपको मेरा चार्ट समझ आ जाएगा जब, उसके बाद आप गिरीश आहूजा सर की बुक से रीड कर सकते हैं बच्चे, बट अभी मेरे पास गिरीश आहूजा सर की बुक नहीं है तो इसलिए मैं आईसीआई का मॉड्यूल रेफर कर रहा हूँ। सीए के जो बच्चे हैं वो तो आईसीआई के मॉड्यूल से भी कर लेंगे, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली आपको पता है मैं हर बच्चे को यही कहता हूँ, मॉड्यूल तो भाई साहब छोड़ना नहीं है। क्लियर है? तो आइए, तो थोड़ा सा आपको फॉर्मेट आगे पीछे मिलेगा जो इंस्टीट्यूट का होगा और मेरा होगा, लेकिन कुल मिला के बात वही होगी। 80D ये मैंने आपको बता दिया बेटा, पचास हज़ार, ये सारी मोड ऑफ पेमेंट कैश बता दी ना मैंने आपको। सीनियर सिटीजन, एच यू एफ वाला आप रीड कर लेंगे बेटा, आप चाहे यहाँ से रीड कर लेना, दोबारा से बोल देता हूँ, या गिरीश्वर सर की बुक से कर लेना। कंडीशन क्या थी बेटा, आपने जो इंश्योरेंस लेनी है वो किससे लेनी है? जनरल इंश्योरेंस कंपनी से। ऐसे नहीं कि आपने मेरे को बोला सर आप इंश्योरेंस दे दो, ऐसे नहीं बेटा। तो आप जीआईसी के पास गए, सर एलआईसी के पास नहीं, एलआईसी लाइफ करती है बेटा, जीआईसी जनरल इंश्योरेंस करती है, हेल्थ इंश्योरेंस करती है। एनी अदर इंश्योरर जो कि अप्रूव्ड है आईआरडीए से, तो इंश्योरेंस कंपनीज भी अप्रूव्ड होनी चाहिए बच्चे। IRDA insurance regulatory development authority, जैसे बैंक्स का मालिक आरबीआई होता है, ऐसी इंश्योरेंस कंपनी का इंडिया में कौन है? आईआरडीए। और ये टेबल बहुत बढ़िया बना हुआ है वैसे, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ये अगर आप देखोगे तो इसमें आपका सारा का सारा कहानी आ जाएगी, मैक्सिमम पाँच हज़ार सारी बातें आ जाएंगी बेटा। सर क्या ये रीड करने की जरूरत है? बेटा देखो मैं आपको ऑनेस्टली बताता हूँ, सारा कॉन्सेप्ट मैंने उस टेबल में डाल दिया, कोई कॉन्सेप्ट मिस नहीं है आपका क्वेश्चन में, नहीं हो सकता कि कोई चीज बाहर से हो जाए। बट एक बार सजेस्ट करूंगा रीड कर लेना बस एक बार, ठीक है, ऐसा कुछ वो नहीं है। सर इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स, इसका क्या करना है बच्चे, ये आपका होमवर्क है, illustration number six. Illustration seven is your homework. आपको मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे खुद ही क्वेश्चन बनाकर मैं आपको हेल्प करूंगा। जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना बेटा, तो आपको दो कैटेगरीज बनानी पड़ेंगी। सर दो कैटेगरी क्यों? एक कैटेगरी होगी बेटा सेल्फ प्लस फैमिली और एक कैटेगरी होगी पेरेंट्स की। तो मान लो लिखा हुआ है इंश्योरेंस प्रीमियम खुद का जमा करा है कैश में दस हजार, तो बताइए क्या डिडक्शन मिलेगी? नहीं मिलेगी सर। क्यों नहीं मिलेगी बेटा? भूल गए तुम, कैश में लिखा हुआ है। प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप कैश में करा है आठ हजार, किसके लिए करा है? खुद के लिए। क्या डिडक्शन मिलेगी? मिलेगी बेटा, लेकिन पाँच हजार से ऊपर तो नहीं मिलेगी ना मेरा बच्चा। एल आई सी को प्रीमियम पे करा है अपने स्पाउस की लाइफ को इंश्योर करा के चालीस हजार, क्या मिलेगी? नहीं मिलेगी ना बच्चा। एल आई सी को जो प्रीमियम आप पे करते हो वो एट्टी सी में जाता है ना, एट्टी डी में नहीं जाता ना। जनरल इंश्योरेंस कंपनी को अपने पेरेंट्स की इंश्योरेंस कराई है नॉन कैश में, बहुत अच्छी बात है, तीस हजार, तो अभी आप लिख देंगे यहाँ पर तीस हजार। जनरल इंश्योरेंस कंपनी अपने, अच्छा इंडिपेंडेंट चिल्ड्रन होता तो यहाँ पर आता नहीं आता सर। चिल्ड्रन क्या होने चाहिए? डिपेंडेंट। चालीस हजार की करवाई है तो यहाँ आ गई, और वो आपसे पूछ रहा है कि भाई बताओ कितनी डिडक्शन है, तो अभी तो मैं टोटल कर देता हूँ पहले पैंतालीस हज़ार और तीस हज़ार। अब सर हमें ये जानना पड़ेगा कि ये जिसकी भी इंश्योरेंस करे वो सीनियर है या नॉन सीनियर है। मान लो इंडिविजुअल खुद खुद और उसकी फैमिली में कोई भी सीनियर सिटीजन नहीं है, तो पैंतालीस दे दूँ क्या? अरे सर क्या बात कर रहे हो, पच्चीस ही तो जाएगी ना। और अगर अब मैं बोल दूं कि पेरेंट्स जो हैं उनकी एज है सेवेंटी ईयर्स और वो रेजिडेंट है, अगर ऐसा है तो तो बढ़िया हो गया, तीस हज़ार मिल जाएगी पूरी, क्योंकि पचास साल लिमिट है। और अगर मैं बोलूँ सत्तर साल है और वो नॉन रेजिडेंट है तो बेटा आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो सिर्फ कितना लिमिट आएगी, पच्चीस। और अगर मैं बोल दूँ फिफ्टी सिक्स ईयर्स के हैं और नॉन रेजिडेंट है तो भाई साहब चाहे इसको रेजिडेंट भी मान लो, फिफ्टी सिक्स के हैं और रेजिडेंट है तो भी तो पच्चीस ही मिलेगी। तो आप समझ गए ना, मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के तरीके बता दिए।
मान लेते हैं कि जो हमारे पेरेंट्स हैं क्या है, 70 साल और रेजिडेंट, तो आपकी डिडक्शन टोटल कितनी आ गई जी? 55,000 की डिडक्शन मिल जाएगी। कोई दिक्कत हो तो बताओ, दिक्कत नहीं है तो मत बताओ, दिक्कत है तो बताओ। हाँ जी, हाँ जी साहब, क्लियर है? बिल्कुल। आइए, तो 80D हमारा पूरा का पूरा कंप्लीट है, बहुत बहुत मुबारक। चलिए सेक्शन सर क्या हमें याद रखने हैं? बेटे एक एक सेक्शन याद रखना है। आइए अगला डबल डी पर आऊँगा मैं, बट आपके साथ सेक्शन का भी एक वो बनाना है मुझे। सेक्शन 80D हो गया बेटे, जिससे जिस सीक्वेंस में मैं कराऊँगा उसी सीक्वेंस में आप इसको गोइंग फॉरवर्ड रिवाइज भी करोगे, समझ रहे हो? That would help. तो हम लोगों का 80D हो गया, जिसमें लिमिट थी 25,000 और पेरेंट्स की और 25,000, ठीक है। और अगर इसमें एडिशंस हो सकते हैं 25,000 ईच कैटेगरी, अगर उस कैटेगरी में जिस इंसान की आपने इंश्योरेंस कराई है वो सीनियर सिटीज़न है। तो आइए सर 80DDB करते हैं। आइए, deduction in respect of maintenance including medical treatment of dependent disabled. बच्चे आप एक काम कर सकते हैं, ये वाला सेक्शन क्योंकि मैं इससे रीड करके बताऊंगा तो आप गिरीश्वर सर की बुक खोल सकते हैं और जो भी मैं, अ, वर्ड्स को बॉक्स में करने को बोलूँगा आप उसको प्लीज़ बॉक्स में कर लेना। Deduction in respect of maintenance, maintenance को बॉक्स में कर लीजिए, including medical treatment of dependent disabled, तो बॉक्स में कर लीजिए डिपेंडेंट डिसेबल्ड।
यानी कि अगर आप किसी डिसेबल्ड को मेंटेन करते हो, उसकी देख रेख करते हो, उसका ट्रीटमेंट करवाते हो, और वो डिसेबल्ड कोई और नहीं, वो आपके ऊपर डिपेंडेंट है, यानी कि कोई ना कोई फैमिली मेंबर है। ऐसे नहीं कि मैं राह चलते हुए किसी भी डिसेबल्ड को अगर मैं उसका ट्रीटमेंट कराऊं तो मुझे डिडक्शन मिल रही है। No, I have to see that that disabled has to be dependent, और उसकी डेफिनेशन है। क्लियर है? तो सर डिसेबल्ड क्या होता है ये भी देखना है, and what do you mean by dependent ये भी देखना है सर। आइए, section eighty double D provide deduction to assessee who is a resident in India. Box में कर लीजिए, डिडक्शन जो है वो रेजिडेंट को मिलेगी, और किसको मिलती है सर? इंडिविजुअल और एच यू एफ को। सर ऊपर भी इंडिविजुअल एच यू एफ को यहाँ मिली थी, यहाँ भी इंडिविजुअल एच यू एफ को मिली है, बिल्कुल सही बात। पेमेंट क्वालिफाइंग फॉर डिडक्शन, इसके ऊपर मैं आऊँगा। अ, सबसे पहले डिपेंडेंट का मतलब, यानी कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर एक इंसान है इंडिविजुअल, तो उसके ऊपर कौन-कौन डिपेंडेंट है? स्पाउस, चिल्ड्रन। सर क्या है हमें याद रखना है? बिल्कुल, spouse, children, parents, brothers, sisters of the individual, यानी कि एक इंडिविजुअल की वाइफ या हस्बैंड, उसके बच्चे, इंडिविजुअल के पेरेंट्स, इंडिविजुअल के brothers, sisters, who is wholly और mainly dependent on such individual. इससे आगे की लाइन मत पढ़ना बेटा, अभी पढ़वाऊंगा वो, इससे आगे की लाइन नहीं पढ़नी। क्लियर है? उसके बाद a member of H U F, H U F के केस में होली और mainly dependent on such H U F, यानी कि एच यू एफ का कोई भी मेंबर जो एच यू एफ के ऊपर डिपेंडेंट है, एंड नॉट क्लेम्ड, ये नहीं पढ़ना आपको अभी, ठीक है भाई। आइए अब इसमें डिसेबिलिटी की, आइए तो एलिजिबल असेसी तो हम लोगों ने देख लिया था कि किसको मिल सकते हैं India H U F. Payments qualifying for deduction. बेटे एक बात इसमें मैं इंपॉर्टेंट बोलना चाह रहा हूँ, आपको खर्चा करना जरूरी है बच्चे। अगर सर एक इंसान ने डिपेंडेंट डिसेबल्ड के ऊपर खर्चा ही नहीं करा, क्या उसको डिडक्शन मिल जाएगी डबल डी में? नहीं मिल सकती। तो क्या लिख रहा है सर वो? एनी अमाउंट इनकर्ड, बॉक्स में कर लीजिए, एनी अमाउंट इनकर्ड, इनकर्ड का मतलब खर्चा करना जरूरी है for medical treatment including nursing, training, rehabilitation of dependent being a person with disability.
अगर आपने कोई भी अमाउंट का खर्चा करा है फॉर मेडिकल ट्रीटमेंट, तो ये पहला पॉइंट क्लियर है। हाँ सर, ठीक है। दूसरी बात समझना, पेड और डिपॉजिटेड अंडर अ स्कीम, तो बॉक्स में कर लो पेड और डिपॉजिटेड, आपने कहीं जमा करा है पैसा under a scheme framed in this behalf by life insurance corporation और एनी अदर इंश्योरर। तो मान के चल लेते हैं एल आई सी की किसी स्कीम के अंदर आपने इन्वेस्ट करा है, ठीक है। और ये नाम आपको सारे याद नहीं रखने, क्यों करें, for the maintenance of dependent. मैं उस स्कीम में क्यों पैसा डाल रहा हूँ, for the maintenance of dependent, जो कि इंसान क्या है, डिसेबल। बेटे मेरी बात ध्यान से सुनना, ये किस सोच से लिखा हुआ है आपको पता है बच्चे। सपोज करो ये एक इंसान है और इसके साथ ये इंसान एक डिसेबल्ड, ठीक है। क्या मैं कह सकता हूँ ये इंसान इसको फीड कराता होगा, मेंटेनेंस सारा कुछ हैंडल करता होगा, हाँ। लेकिन इस इंसान को ना एक दिन एक सोच आई बेटा, और सोच ये है कि यार अगर इस डिसेबल्ड से पहले अगर ये इंसान की डेथ हो जाती है, इफ़ ही एक्सपायर्स, तो इस बेचारे को कौन मेंटेन करेगा। तो इसने इसी सोच पर जाकर एल आई सी में कुछ प्रीमियम पे करना चालू कर दिया, और वो प्रीमियम ये था कि अगर डिपेंडेंट से पहले मेरी डेथ हो जाती है तो भाई साहब आप एक लमसम अमाउंट इसको देना। तो सवाल ये है कि जब आप ये पे कर रहे हैं तो क्या इसकी डिडक्शन मिलेगी? आंसर इज हाँ बेटे हाँ, मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी, बराबर मिलेगी, क्वालिफाइज फॉर डिडक्शन। और ये यही बोल रहे हैं, the scheme should provide for payment of annuity और lump sum amount for the benefit of dependent being a person with disability in the event of death of the individual. यानी कि अगर वो इंडिविजुअल की डेथ हो जाती है, it should provide for payment of annuity और लमसम। एनुइटी मीन धीरे धीरे करके देना और लमसम मीन्स एक साथ देना, ठीक है। तो आपको ये इंटेंशन क्लियर है। The benefit of deduction under this section is also available to assessee incurring expense of maintenance and medical treatment of persons suffering from autism, cerebral palsy and multiple disability. ये टेक्निकल वर्ड के अंदर हम लोग को नहीं जाना। अब सवाल ये है, अगर सर मैं कोई भी खर्चा कर रहा हूँ तो क्या है द क्वांटम ऑफ डिडक्शन, आपको कितनी डिडक्शन मिलेगी? पिचहत्तर हज़ार in case of severe disability.
क्या मिस्टेक लिखी हुई है? I think the quantum of deduction is 75,000। अच्छा sorry, quantum of deduction is 75,000। आपको कितनी डिडक्शन मिलेगी अगर आप डिसेबल को मेंटेन करते हैं? 75,000। सर मैंने खर्चा करा था 5,000, तो क्या 75 मिल जाएगी? हाँ बेटे हाँ। यहाँ पे ऐसा लिखा है क्या एक्चुअल और 75,000 विच एवर इज लेस? नहीं लिखा। वो ये कह रहे हैं अगर तुमने कुछ भी खर्चा करा तो भाई साहब 75,000 ले लो। सर मेरा खर्चा हुआ है 3 लाख का, तो कितनी डिडक्शन मिलेगी बेटा? 75,000। आपसे कोई कुछ नहीं पूछ रहा, सीधी सीधी बात है। Are you maintaining a dependent disabled? Yes. Are you incurring the expenditure? Yes. 75,000। दूसरी बात सुन लो, are you maintaining disabled? Yes. Are you incurring expenditure? No. कोई डिडक्शन नहीं। खर्चा होना चाहिए कितना भी हो, चाहे 5 रुपए भी हो, तो सीधा 75। और अगर जिस डिसेबल्ड को मेंटेन कर रहे हो अगर वो सीवियरली डिसेबल्ड है, सीवियर डिसेबल्ड होता है बेटा 80% या उससे ज़्यादा उस चीज़ की डिसेबिलिटी, यानी कि अगर कोई इंसान 80% या उससे ज़्यादा ब्लाइंड है तो उसको सीवियर डिसेबिलिटी बोला जाता है। और उसको कितनी डिडक्शन है उस केस में सर? 1,25,000। कोई दिक्कत सर? और कंडीशन क्या लिखी हुई है भाई? जब तुम रिटर्न भरोगे तो तुम एक डॉक्टर का सर्टिफिकेट लगाओगे जो कि ये चीज़ को श्योरिटी देगा, हाँ मैं एक डिसेबल्ड को मेंटेन कर रहा हूँ और वो सीवियर डिसेबल्ड है, ठीक है। और कंटिन्यूसली उसका रीअसेसमेंट अगर होना है तो अपडेटेड वाला लगाऊंगा। तो इसके अलावा और कुछ नहीं है। हाँ सर एक पॉइंट और डिस्कस करते हैं। इफ द डिपेंडेंट, डिपेंडेंट मतलब वो जो डिसेबल्ड था, being the person with disability, predeceases the individual और द मेंबर ऑफ एचयूएफ, अगर उस डिपेंडेंट की डेथ हो जाती है, in whose name subscription was made, then the amount paid or deposited in the said scheme would be chargeable to tax in the hands of assessee in the previous year such amount is received. Sir एक इंसान है वो एक डिपेंडेंट को मेंटेन कर रहा है और जो उसने पॉलिसी ली उसमें ये भी है कि डिपेंडेंट की डेथ होने के बाद भी पैसा मिलेगा। तो अगर डिपेंडेंट की डेथ पहले हो गई और पैसा मिल गया तो वो सरकार ने टैक्सेबल कर दिया भाई साहब, ठीक है। आइए सर इलस्ट्रेशन नंबर 8, ये अभी आप करिए, एक बार रीड करो इसको, आपके सामने है और इसको करो।
हाँ जी, क्या बोल रहा है सर ये? कुल मिला के सीधी सीधी बात बोल देता हूँ, ग्रैंडफादर के लिए है बेटा, तो ग्रैंडफादर आपके डिपेंडेंट के अंदर नहीं आ रहे थे तो आपको डिडक्शन नहीं मिलेगी। Grandfather does not come in the definition of dependent. इसी तरीके से आप इलस्ट्रेशन 9 भी कर लेंगे। आइए बेटा आइए, अगला सेक्शन 80DDB, 80D हो गया, 80DD हो गया, अब करेंगे 80DDB। बस बेटे ऐसे छोटे छोटे स्टेप्स लेते जाएंगे, डिडक्शन भी खत्म कर देंगे। हिम्मत रखनी पड़ेगी बस आपको। टैक्स का कोर्स बहुत ज़्यादा है बेटा, इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा कि क्या बताऊँ कितना ज़्यादा बेटा। तो कभी भी आपको ये तो सोचना ही नहीं है कि कोर्स ख़त्म कब होगा, आपको तो बस पढ़ते रहना है बस। सोचना भी है, सोचने का काम मेरा है, टेंशन मत लो, वो होता रहेगा अपने। अच्छे से पढ़ो बेटा, ठीक है। कोई ट्रेन थोड़ना है बेटा कि कब ख़त्म होना है, बस ये कर लिया बस हो गया, ऐसे थोड़ना, मज़े लेके पढ़ो पूरा, ठीक है। आइए, deduction in respect of medical treatment. Sir ये क्या आ गया सर? सर 80D था, वो किसके ऊपर था? वो था बेटा हेल्थ इंश्योरेंस। DDB क्या था बेटा? वो डिसेबल्ड का मेंटेनेंस। ये क्या आ गया sir? Medical treatment. Medical treatment मतलब सर हॉस्पिटल का खर्चा। तो हॉस्पिटल पे अगर खर्चा होता है तो इसका मतलब कहाँ डिडक्शन मिलेगी? 80D। बिल्कुल सही बेटा, आइए पढ़ते हैं। This section provide deduction who is resident in India. दोबारा से बॉक्स में कर लो बेटा, रेजिडेंट, और किसको मिल रही है? इंडिविजुअल एंड HUF को, ठीक है। The deduction is available to an individual for medical expenditure incurred on himself और डिपेंडेंट, यानी कि आपको डिडक्शन इंडिविजुअल तभी मिलेगी जब आप वो खर्चा अपने ऊपर करोगे या फिर डिपेंडेंट। सर अब ये डिपेंडेंट कौन है बेटा? सेम सेम टू सेम जो आपने अभी एट्टी डबल डी में करा, spouse, children, parents, brothers, sisters, wholly and mainly dependent. Payment, any amount actually paid for medical treatment as may be specified, यानी कि जो भी आपने पे करा है, और in the rules made in this behalf by the board for himself, यानी कि चाहे आपने अपने लिए पे करा हो या डिपेंडेंट के लिए करा हो, या फिर अगर HUF है तो अपने मेंबर के लिए पे करा हो, ठीक है। Quantum, the amount of deduction shall be equal to amount actually paid, यानी कि भाई साहब मेरी जेब से निकले 30,000, मेरा खर्चा हुआ हॉस्पिटल का, या फिर 40,000 विच एवर इज लेस। सरकार ने लिमिट कितनी रखी है बेटा? 40,000। सर यहाँ पर आपके एक्चुअल खर्चे का रेलेवेंस है, आपने खर्चा करा 30,000, बट लिमिट है चालीस हज़ार, तो डिडक्शन तो तीस ही मिलेगी ना बेटा। आपने हॉस्पिटल में गए, आपका इलाज हुआ, एक लाख रुपए का खर्चा हुआ आपका, तो लिमिट कितनी है? चालीस। ओह, लेकिन बेटे ध्यान देना, अगर जिस भी इंसान का इलाज हुआ है, अगर इंडिविजुअल खुद एक सीनियर सिटीजन है या उसने जिस भी डिपेंडेंट का इलाज कराया वो सीनियर सिटीजन है, तो भाई साहब आपकी लिमिट चालीस हज़ार वाली कितनी हो जाएगी? एक लाख। ओके कूल, तो यही लिखा हुआ है मैक्सिमम डिडक्शन। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। The deduction under this section shall be reduced by the amount received under insurance from an insurer. Sir आपको डिडक्शन निकल गई, ठीक है, ये मेरा खर्चा हुआ, ये है, तो एक अमाउंट आ गया, लेकिन अगर इंश्योरेंस क्लेम मिल गया होगा तो वो माइनस कर देना उसमें से। मान लो, मान लो बच्चे आपने खर्चा करा सत्तर हज़ार का, बट लिमिट कितनी थी बच्चे? चालीस हज़ार। तो सरकार कितने की डिडक्शन देगी डीडीबी में? चालीस हज़ार। आपको इंश्योरेंस कंपनी से मिल गया था दस हज़ार, तो इंश्योरेंस से माइनस हो जाएगा और ये आपको तीस हज़ार की डिडक्शन। सरकार खिल गई बेटा, सरकार यहाँ से माइनस नहीं करा, सरकार ने, सरकार ने बोला पहले डिडक्शन निकाल लो उसके बाद माइनस करो। स्मार्ट है भाई साहब सरकार। मुझे बताइए कोई दिक्कत? सर एक सेक्शन ना आपको डीडीबी के साथ जो मैं कराता हूँ वो अब कराऊंगा, मेरी बात ध्यान से सुनना पहले। अगला सेक्शन, और मैं उसको इसके साथ लिखूंगा ताकि आप हमेशा ज़िंदगी में इसको साथ में ही पढ़ो। अभी आपने वो जो डिसेबल्ड वाला पढ़ा था ना, उसके साथ एक 80U है बच्चे, अब मैं आपके साथ वो कराऊंगा, तो फिर हमारे ये चार सेक्शन कंप्लीट होंगे। बेटे छोटे छोटे सेक्शंस ही आते जाएंगे।
हम्म, आइए, deduction in respect of person with disability. बेटा सिचुएशन ऐसी है कि एक इंसान है वो डिसेबल्ड, तो हो सकता है कि वो ना कमाता हो, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि वो कमाता हो? हो सकता है। एक इंसान है वो हैंडीकैप है और वो अर्न कर रहा है बच्चे, तो मुझे बताइए क्या मैं उसको डिपेंडेंट की कैटेगरी में डालूं और कोई और इंसान को डिडक्शन दूं? नहीं बेटे नहीं। अगर एक इंसान हैंडीकैप है और अगर वो अर्न कर रहा है तो वो इंडिपेंडेंट हुआ ना, वो डिपेंडेंट की कैटेगरी में कैसे जाएगा बच्चे? तो अब एक इंसान है हैंडीकैप है और वो अर्न कर रहा है, तो उसको क्या 80DD में किसी को भी बेनिफिट मिलेगा? किसी को नहीं मिलेगा सर। अब मैं आपसे कह रहा हूँ वो जो हैंडीकैप इंसान है उसको डिडक्शन मिलेगी बेटा। यानी कि अगर एक इंसान हैंडीकैप है और अगर वो कमाता है तो उसे कुछ करने की जरूरत नहीं है, उसको सीधी सीधी डिडक्शन है भाई साहब, सीधी सीधी। सर खर्चा करा ना भाई ना, याद करो अभी इसी क्लास में बिगिनिंग मैंने बताया था कि अगर तुमने कुछ स्पेसिफिक इनकम कमाई तो सीधी डिडक्शन, ये वो एग्जाम्पल है पहला, तो 80U वो एग्जाम्पल। जैसे कि अगर मैं आपको लिख के दूं ना यहाँ पर कि सर आपने जनरल बात करी थी, कोई सेक्शन के साथ कोट करो ना सर, तो लो बेटे आपने बोला और मैंने किया, कहाँ गया ये, सबसे पहला पेज था, हाँ, सबसे नीचे आ गया। ये मैंने बताया था ना, अर्न करोगे इन्वेस्ट करोगे, इधर इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। तो सर कोई एग्जाम्पल दो बेटे, 80U अगर आप डिसेबल्ड हैं और अगर आप कमाते हैं तो सीधा डिडक्शन मिलेगी आपको। हाँ सर अब कनेक्ट हो गया सर अब हमारा। आइए एलिजिबल असेसी, सर ये ऊपर का पढ़ लेंगे आप। This section is applicable to a resident individual who at any time during the previous year is certified by a medical authority to be a person with disability. ये किसके ऊपर, ये किस इंसान को डिडक्शन मिलेगी बेटा? जो इंडिविजुअल होगा और जो कि क्या है, disability. The benefit is also available to a person suffering from autism, cerebral palsy, multiple disabilities. Deduction कितनी बेटा? 75,000 और 1,25,000।
सर ये तो सेम है। हाँ बेटा, पिचहत्तर हजार नॉर्मल डिसेबिलिटी, सिवियर डिसेबिलिटी यानी कि 80 और अबव 1,25,000। सर 80 डबल डी में खर्चा करने की जरूरत थी, कितना वो रेलेवेंट नहीं था। क्या 80 यू में खर्चा करने की जरूरत है? नहीं बेटे नहीं, it's not necessary that if the disabled person has incurred any expenditure or not. If you are disabled, you are earning flat 75 or flat 125. Condition वही है, रिटर्न के साथ अपना एक सर्टिफिकेट लगाओगे कि आप डिसेबल्ड हैं। अगर फ्रेश असेसमेंट डॉक्टर ने बोली है तो विद इन टाइम आप उसको रिन्यू करके सबमिट भी करेंगे। ठीक है बच्चे। सर क्या हमें एग्जाम में क्वेश्चन बताएगा कि 80 यू भूलना जाना? नहीं बेटा, आपको एग्जाम में ध्यान रखना पड़ेगा। हो सकता है क्वेश्चन बस ऐसे स्टार्ट हुए that mister is disabled and he is earning following income, तो आपको खुद से बेटा ध्यान लगाना पड़ेगा कि इसको आपको डिडक्शन देनी है। आप समझ रहे हैं, आप ऐसे नहीं कर सकते कि सर हम भूल गए। ठीक है, तो इम्प्लाइड एडजस्टमेंट है। 80 डी हो गया अपना, बेटा रीड कर लेना सारा। डबल डी हो गया, डी डी बी हो गया। आइए 80 ई करते हैं, इसके अलावा कोई और अच्छा है? 80 ई करते हैं बच्चे। हाँ जी, deduction in respect of interest on loan. आपको 80 ई में डिडक्शन क्यों मिल रही है? क्योंकि आप क्या पे कर रहे हैं? इंटरेस्ट। किसके ऊपर? लोन। क्यों लिया था? हायर एजुकेशन, बड़ा कोई अच्छी एजुकेशन प्राप्त करने के लिए आपने लोन लिया था, उसके ऊपर ब्याज है, ब्याज पे कर दो, डिडक्शन ले लो। बेटा प्याज नहीं ब्याज।
एलिजिबल असेसी, किसको मिलेगी 80E में deduction? Provides deduction to individual assessee. तो करिए ना बॉक्स में, करिए ना, एक इंडिविजुअल को ही डिडक्शन मिलेगी। कब मिलेगी? In respect of any interest on loan paid by him. Interest on loan in the previous year out of income chargeable to tax. Condition, the loan must have been taken for the pursuing higher education. तो बेटा सबसे पहले तो बॉक्स में कर लेना हायर एजुकेशन। लोन किस लिए होना चाहिए? हाँ सर कार लोन के लिए, सर हाउसिंग लोन के लिए, सर लैपटॉप लोन के लिए। बेटे बोला ना हायर एजुकेशन के लिए, ऑफ हिज खुद की एजुकेशन या फिर हर relative. I mean to से आपकी खुद की, ये हर का तो कोई सेंस नहीं बन रहा, खुद की या आपके रिलेटिव की। आइए रिलेटिव पढ़ते हैं, यानी कि रिलेटिव मतलब आपके spouse and children of the individual. यानी कि बेटा अगर मैं अपने वाइफ के लिए एजुकेशन लोन लेता हूँ हायर एजुकेशन के लिए और लोन लेता हूँ तो इंटरेस्ट देता हूँ तो क्या मुझे डिडक्शन मिलेगी? मिलेगी। अगर मैं अपने बच्चे के लिए लेता हूँ तो मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी। Even student for which individual is legal guardian. Clear है sir? Meaning of higher education बेटा वो बताऊंगा आपको अभी, चलिए एक बार पढ़ लेते हैं। It means any course of study including vocational studies pursued after senior secondary examination, यानी कि क्लास ट्वेल्थ और equivalent board university recognised by the central government local authority. वो क्या बोल रहे हैं? Any course of study including vocational pursued after passing senior secondary exam, twelfth class के बाद। Therefore, interest on loan taken for pursuing any course after class 12th or equal would qualify as deduction under 80E. क्या आपको बात क्लियर है? हाँ सर। ग्रेजुएशन आ जाएगा, बिल्कुल आएगा बेटा, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट बात जिसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। अच्छा एक छोटी सी चीज, the loan must have been taken from financial institution और अप्रूव्ड चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन। भाई साहब अप्रूव्ड जगह से लोगे, ऐसे नहीं अपने दोस्त से लोन ले लिया कि मेरे भाई मैं जा रहा हूँ यूएस पढ़ने, मेरे को पैसा दे दे, मैं तेरे को इंटरेस्ट दूंगा, जब मैं इंटरेस्ट दूंगा तो मैं डिडक्शन क्लेम करूंगा। बट ऐसे थोड़ा ना होता है।
आइए अब मेन मुद्दे की बात, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन पढ़ लेना बेटा। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के अंदर बैंक भी आ रहा है, any other financial institution with central government notify. ठीक है जनाब, आइए छोटी सी बात करनी है सर, छोटा सा आदमी मैं छोटी सी बात करूंगा। पीरियड ऑफ डिडक्शन। सर मैंने लोन लिया और मेरा जो लोन का रीपेमेंट है वो मेरे हाथ में है, 20 साल तक लोन की रीपेमेंट जानी है और इंटरेस्ट भी कितने साल जाना है, 20 साल। तो 20 साल तक इंटरेस्ट लोगे क्या? ना रे बाबा, सरकार कहती है मजाक बना रखा है क्या, 20 साल तक इंटरेस्ट की डिडक्शन देंगे क्या तुम्हें? मतलब तुम हर साल कुछ ना कुछ इंटरेस्ट दे रहे हो, तुम्हें 20 साल, तुमने तो क्या कर दिया, तुमको पता लग गया तुमने तो इंटरेस्ट का अमाउंट ही बड़ा करवा दिया, क्योंकि लोन पीरियड बड़ा हो जाएगा तो इंटरेस्ट भी बड़ा हो जाएगा। तो भाई साहब ऐसे थोड़ा ना होता है। कितने साल तक डिडक्शन मिलेगी ये? 8 इयर्स, 5 6 7 8, 8 years. The deduction is allowed in computing the total income in respect of initial assessment year. Initial assessment year मतलब पहला assessment year in which assessee starts paying the interest. बेटे बहुत साइंटिफिक लैंग्वेज लगा रखी है, सीधी सी बात है, 8 साल तक मिलेगी। तो इन्होंने क्या बोला हुआ है, initial assessment year and 7 assessment year immediately succeeding the initial assessment year, और until the interest is paid in full whichever is earlier. मैं समझाऊंगा ना बेटा आपको, टेंशन क्यों ले रहे हो। आइए छोटी सी बात करेंगे बेटा। सबसे पहले तो ये समझना, अभी प्रीवियस ईयर कौन सा है, अभी है 20-21 चल रहा है ना, 20-21। बेटे आपने इस साल भी कुछ, आपने बिगिनिंग में लोन ले लिया था इसी साल में, ठीक है। आपने लोन कब लिया बच्चे? अप्रैल में ले लिया। तो क्या इस साल कुछ इंटरेस्ट दिया? मैं एज्यूम कर लेता हूँ दिया, ठीक है। तो 20-21 में डिडक्शन मिलेगी। अगला साल कौन सा हो गया? 21-22, 22-23, 23-24, 24-25, 25-26, 26-27, 1 2 3 4 5 6 7, आठ। तो आपको इस साल भी मिलेगी, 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 इस साल भी मिलेगी। तो वो कैसे साइंटिफिक तरीके से बोल रहा है, असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस और फिर अगले सात असेसमेंट ईयर। तो सिंपल सी बात है ना, जब इंटरेस्ट देना चालू करा तो मिल गई डिडक्शन। इतना कॉम्प्लिकेट क्यों करना है बेटा, क्लाइंट के आगे कॉम्प्लिकेट करना होता है, आपस में थोड़ा ना कॉम्प्लिकेट करना। अब मेरी बात समझना सर, हमने तो अट्ठाईस उनतीस में भी इंटरेस्ट दिया है, क्या मिलेगा? नहीं मिलेगा बेटा, सरकार कह रही है आठ साल से ज़्यादा मांगो ना भगा देंगे डांट के, तो इससे आगे आपको नहीं मिलेगा। सर एक बात बताओ, हमारी जो इंटरेस्ट थी ना वो तो यहीं पे ही ख़त्म हो रही थी, मतलब पच्चीस छब्बीस तक तो इंटरेस्ट की पेमेंट ही नहीं थी। तो भाई सिर्फ यहीं तक ही तो लोगे, जब यहाँ पे इंटरेस्ट ही पे नहीं करोगे तो थोड़ा ना होगा। इसलिए तो वो कह रहा था कि या तो आठ साल या फिर जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट है विच एवर इज अर्लियर. अगर कॉन्ट्रैक्ट है ही पाँच साल का, पाँच साल में सब इंटरेस्ट और सूद समेत वापस करना है तो पाँच साल डिडक्शन मिलेगी। यहाँ तक क्लियर है? अब मेरी बात आखिरी समझना बेटा, आपको पता है जो हाउसिंग लोन होता है ना, I am sorry housing loan नहीं, एजुकेशन लोन, उसमें क्या होता है कि बच्चे के लिए लोन लिया जाता है और बोला जाता है कि देखिए अभी तो हम रीपे नहीं कर पाएंगे, बच्चे की नौकरी लगेगी तब बच्चा दे देगा। तो सपोज करो लोन लिया अभी, इस साल में आपने लोन लिया, क्या इस साल में कुछ भी प्रिंसिपल रीपेमेंट करी? नहीं करी। क्या कुछ इंटरेस्ट करा? नहीं करा। क्यों सर? बेटा एजुकेशन लोन है, होता ही ऐसा है, स्टार्टिंग के दो तीन साल नहीं लेती सरकार आपसे पैसा, क्योंकि वो कहती है कि आपने बच्चे के लिए लिया है, बच्चे की एजुकेशन खत्म होगी, बच्चा कमाएगा तब देगा। तो आपने लोन तो ले लिया लेकिन रीपेमेंट नहीं हुई। अब उसका कोर्स यहाँ पे जाके ख़त्म हो गया सर, और वो कहती है चलो पहले दो साल हम नहीं लेंगे क्योंकि दो साल का कोर्स है, अगले साल भाई नौकरी लगे ना लगे हमें नहीं पता, आपको ये प्रिंसिपल देना पड़ेगा और ये इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो मेरा आपसे सवाल है, ये जो आठ साल है, आठ साल जो डिडक्शन मिलती है वो यहाँ से चालू होएगी यहाँ से, वो होएगी बेटा यहाँ से, क्योंकि क्या लिखा हुआ था, eight years from previous year in which interest is first paid. आप समझ रहे हैं सर? ऐसे थोड़ा ना है कि लोन लेते ही आठ साल चालू हो जाएंगे बेटा, जहां से इंटरेस्ट अब नहीं रुकेगा बेटा। तो ये अगर पहला साल है, दूसरा साल, तीसरा साल, चौथा साल, पांचवा साल, छठा साल, ये हो जाएगा सातवां और आठवां, दो और जोड़ लोगे आप, तो ये आपकी इंटरेस्ट की पीरियड आ जाता है। कोई दिक्कत? यही बात बेटा इसमें लिखी हुई है।
Assessment year relevant to the previous year assessee starts paying the interest and 7 assessment year, मतलब एक पहला असेसमेंट ईयर हो गया जिसमें पेमेंट करी और 7, तो कुल मिला के 8। आप 8 प्रीवियस ईयर बोल लो या 8 असेसमेंट ईयर बोल लो, तो घुमाने वाली बात है बस। मुझे बताइए कोई दिक्कत? सर इलस्ट्रेशन नंबर 10 आप कर सकते हैं, यहाँ तक बताइए कोई दिक्कत? तो बेटा ऐसा करेंगे, यहाँ तक रखेंगे और आपके साथ मेरी कोशिश है कि बाय दिस संडे मैं डिडक्शन को ओवर कर दूंगा। आज फ्राइडे है तो एक लंबी क्लास 2 या 3 घंटे की या कंटिन्यूस, ऑब्वियसली सैटरडे संडे भी आपको क्लास मिलने ही वाली है, तो कोशिश है मेरी बाय संडे मैं ख़त्म करूँगा डिडक्शन और उसके बाद फिर हम लोग बच्चे जीएसटी पर आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जीएसटी। बाकी जो बच्चे सीएमए के हैं मैं उनका सोचता हूँ कौन सा चैप्टर डायरेक्ट टैक्स का चलाऊंगा, ठीक है। मे बी लाइव क्लास लूँ जूम के थ्रू, बट अब जीएसटी को मेरे को पकड़ना है। सीए के भी बच्चे हैं, CS के हैं, सीएमए का मैं चलाता रहूँगा डायरेक्ट टैक्स कुछ ना कुछ, ठीक है, लेकिन जीएसटी भी स्टार्ट हो जाएगी अब आपकी, ठीक है। तो इतना रखते हैं। Thank you very much. घर में रहिए, बाहर मत जाइए, बाहर बहुत खतरा है। Bye bye.